कभी सोचा न था कि इस तरह मिलेंगे और ना ही कभी सोचा था कि इस तरह बिछड़ जाएंगे हम ना तो आसिम ने और ना ही सिद्धा शुकला है उसके परिवार ने कभी सोचा होगा कि इस तरह से होगी कि ठीक से मिल भी नहीं पाएंगे और हमिशा के लिए एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे तो ये जो रियूनियन हुई ने कल सिद्धा शुकला की ये काफी इमोशनल थ सबसे पहले खड़ा हो गया और एक शोल्डर उसने दिया ना सिर्फ शोल्डर दिया बलकि एक भाई के नाते जो कर्तव होते हैं जो जिम्वेदारी होती हैं सब को भाग भाग कर पूरा कर रहा है यह जो तस्वीर आई है उससे एक चीज तो साबिद हो चुकी है कि आपकी जि से लेकिन जब आपका परिवार संकट में हैं मुसीबत में हैं तो वो अपने अलगी कई शूटिंग के दुनिया में या किसी और रीजन से बाहर रह जाए यहां पर आप देख लीजिए कि हमारे समझेव सच निकल क्या है वो आसिम जो डे बन से बिक बोस 13 के अंदर सिदार और आसिम से और सिदार फिर उनी के पाले में चला गया और आसिम से फिर जगड़े वगरा होते थे लेकिन ये जगड़े ये मन मुटा वो एक दूसरी की साथ इनो परिवार पर जाना गाली को लोच ये धक्का धुकी ये सारी बाते भी आसिम को रोक नहीं पाई और कहीं न आप खुद उस गड़े में गिरते हो क्राइम पेट्रोल जब आता है टीवी पर तो जब ये एपिसोड खत्म होता क्राइम पेट्रोल का तो उसमें एक डायलोग आता है कि सबक एक को सीख हम सब को यहां सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें साब जादा पर डीटेज में जाना नहीं चाहूंगा वीडियो में छोटा ही रखना longtemps क्योंकि बात निकलेगी तो बड़ी दूर तक जाएगी जहां तक में जाना चाता नहीं क्योंकि मोका और दस्टूर आभी वाजिब नहीं उन तनमाम बातों के लिए बस एकी बात कहना चाहूँगा कि बाहर जो पियार बैट जाते हैं बिग बॉस के हर सीजन में जो एक अच्छे इंसान को रियल इंसान को चुसलेट बोल कर नफरत भर देते हैं लोगों के दिमाग के अंदर जहर भर देते हैं आज मैं देख रहा हूं कि सिद्धा शुकला के बहुत सारे फैंस आकर मुझे ग्यान दे रहे हैं कि तो अपने वीडियो डिलेट कर ये डिलेट कर कभी किसी ने उस थुले टॉय को बोला जिसने आसिम की लाइफ स्ट्रगल का उसके गाने का हर चीज का रोस्ट किया मजाग बनाया आप खुद देख लीजिए वह सिद्ध में गुषने की जरूद है नहीं समझदारों को इशारा काफी होता है जो मैं कहना चारा हूं आप बड़े ही लावड और क्लियर तरीके से समझ जाएंगे I hope सब समझदार लोग है इतना बेवकूफ कोई नहीं है जो बेवकूफ है उन लोगों नहीं बिंदु दारा सिंग क उस बात को सपोर्ट करा था रीट्वीट करे थे आर्टी करे थे लेकिन आज देख लीजे वो बिंदु दारा सिंग जो बड़ा सगा बन रहा था सिद्धा शुकला का उसकी कहीं शकल देखने तक को नहीं मिल रही है और जिस आसिम को यह लिक चुसलेट बोल रहे थे वो अ खरिता सिंग फीपा फूज वाली या कोई भी ओ ठुले गुले सब आप देख लीजिए आसिम इतना गलत नहीं था इतना बुरा नहीं था जितना की बिंदु दारा सिंग और तमाम लोगा ने दिखाया और आज जब मौका था सिद्धा शुकला के परिवार को जरूरत थी स सचे दोस्की सचे हम्दम की आसिम वहां गया आपने गेले शिक्वे साइड में रख कर और उसके पोस्ट देखें उसकी इंस्टाग्राम स्टोरी या ट्वीट बंदा दुख से दर्द से भरा हुआ है जादा कुछ नहीं बोलूँगा बस इतना ही बोलूँगा कि अगर ना कि ठुले लोगों की जो कि सिर्फ आपके साथ रहकर दीमक की तेरे आपको खोगला करते हों जब जरूद पढ़े आपके परिवार को तो उनका कहीं अता-पता ढूनने से भी ना मेले और जिसको आप आस्तिंका सांब चुसलेट या पिर एसान फरामुश बोल रहे थे वह सबसे पहले बगेर बोला है आपके पास संकट की घड़ी में आके खड़ा हो जाता कि कोई बात नहीं आरे मैं हूँ ना मैं समाल लूँगा हूँ तो तेरा यारी ना लडूँगा तुससे भीडूँगा तुससे लेकिन मुसीबत में काम तेरे आउंगा इतना तो हक मैं मैंने आपने आपको दे रखा है क्या है आपके भी रियक्शन ओपीनियन कमेंट करके अवर्ष्य बताइएगा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इसको भी लाइक करना आपने समय निकाला वीडियो देखा आपका बहुत-बहुत धन्यवाद्वाद झाला आपका बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत